नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, हंड्रेड परसेंट सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है दिमाग के लिए, जैसे कि dimag me jhanjhanahat का होना। आपने मेरी और भी काफ़ी वीडियो देखी होंगी झंझनाहट की, तो इसमें मैं आज जो आपको वीडियो दे रहा हूँ ये इसमें मैं आपको लक्षण बताऊंगा, परहेज बताऊंगा, क्या परहेज है, कैसे आपको अपने आप को बचाना है और कैसे आप इससे निकल सकते हैं। और इसमें मैं आपको एक तेल भी बताऊंगा जो आपको बनाना है और आप घर पर उसको बना के यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैं अब आपको लक्षण बताऊंगा इसके, जो झंझनाहट होती है ये जो है दिमाग में आपके दर्द भी बनता है और झंझनाहट जो होती है ये ये आपका गर्दन तक जाती है नीचे। दर्द जो जाएगा इसका गर्दन तक जाएगा, आपके फेस तक आएगा, आंखों तक आएगा और इसमें दर्द जो होता है ये कंटिन्यू रहता है। और इसमें आपकी जो प्रॉब्लम्स जो होती है ज़्यादा ब्लॉकेज के सिम्टम्स होते हैं इसमें, जैसे कि जो आप जैसे कि बहुत लोग ऐसा करते हैं कि न्यूरोलॉजिस्ट की दवाई खाते हैं या किसी भी मेडिकल स्टोर से पेन किलर्स ले लेते हैं, तो इसमें ऐसा नहीं करना है। इंग्लिश दवाओं से आपको बचना है, वो आपको नहीं खानी है, क्योंकि इंग्लिश दवाई आपका साइड इफ़ेक्ट लाएगी ही, क्योंकि इसमें जो साइड इफ़ेक्ट आता है आपका ब्लॉकेज का साइड इफ़ेक्ट इसमें ज़्यादा बनता है। अगर आपको इंग्लिश मेडिसिन आप कंटिन्यू कर रहे हैं किसी न्यूरोलॉजिस्ट के द्वारा, तो इसमें क्या होता है, आपके सिम्टम्स तेज़ी के साथ बढ़ेंगे और ब्लॉकेज की तरफ आप जा रहे हैं। तो इसमें ब्लॉकेज का एलोपैथिक में तो कोई ट्रीटमेंट होता नहीं है और सिम्टम्स इसमें तेज़ी के साथ आते हैं। सिम्टम्स आ जाएंगे, आपकी आंखें भारी होना, याददाश्त में प्रॉब्लम आ सकती है, या आपको झंझनाहट के साथ चक्कर भी आ सकते हैं और आपको लगेगा कि आप गिर रहे हैं, ऐसा आपको लगेगा लेकिन गिरते नहीं हैं, चक्कर में आपको ऐसा लगेगा। तो इसमें पैरों के सिम्टम्स तो नहीं आते, लेकिन गिरने के सिम्टम्स आते हैं कि आपको एक महसूस देता है दिमाग में कि मैं गिरने वाला हूँ, मगर ऐसा होता नहीं है। तो ये जो चक्कर आते हैं इसमें ये भी सिम्टम्स आ जाते हैं। अगर आप ज़्यादा दवाई ले रहे हैं इंग्लिश, तो ये सिम्टम्स इसके अंदर आ जाते हैं, क्योंकि जो आप दवाई ले रहे हैं ब्लॉकेज बनाती है। तो ये आपको मैंने लक्षण बता दिए इसके। तो लक्षण में जो मैंने आपको बताया है, जो मैंने इसमें लक्षण में आपको बताया है, ये सिम्टम्स का आप ध्यान रखें। अगर आपका शुरुआती, मैं आप सिम्टम्स बता दूं, अगर आपको शुरुआती में अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सर में पेन रोज होता है मगर एक घंटे के लिए या आधा घंटे के लिए होता है, तो आप यहाँ पर सतर्क हो जाएं। इसमें आपको आप सिटी स्कैन करा सकते हैं या एमआरआई करा सकते हैं कि कहीं ब्लॉकेज तो नहीं बन रही है, लेकिन ब्लॉकेज आती नहीं है। सिटी स्कैन कराओ या एमआरआई कराओ, 85% नॉर्मली रिपोर्ट आती है। तो अगर आपके ये आधा घंटा एक घंटे का अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मैं इसमें आपको तेल बताने जा रहा हूँ, उसको आप यूज़ कीजिए, आपके ये प्रॉब्लम्स ठीक होगी। और जिनकी ज़्यादा प्रॉब्लम है, बहुत समय से प्रॉब्लम है और उनके सिम्टम्स और आ गए हैं, तो यहाँ मैं आपको परहेज़ बताऊंगा और एक तेल बताऊंगा। यहाँ आपको इस परहेज़ पर रहना है। चावल, खटाई, अंडा, नॉनवेज, कॉफ़ी आप इसमें नहीं ले सकते हैं। और इसमें आप चीनी का प्रयोग बिल्कुल बंद कर दें, चीनी की जगह देसी खांड लें। दही का प्रयोग बिल्कुल बंद कर दें, अगर खट्टी दही है तो बिल्कुल नहीं ले सकते। आपको जो है इसमें ताज़ी दही अगर मिलती है, मीठी दही है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो ये आपके परहेज़ मैंने आपको बता दिया। खाने पीने में आप ग्रीन सब्जी का सेवन ज़्यादा करें, एक दो रोटी आप कम कर दें। ग्रीन सब्जी आप जो है इसमें ज़्यादा लें और गरम मसाले का प्रयोग बिल्कुल बंद करें। सादा भोजन लें, प्याज वगैरह आप ले सकते हैं, हरी मिर्च वगैरह खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें एक पेस्ट होता है, दस ग्रीन सब्जी के पत्ते लो और उनको आप जो है दस दस ग्राम आप तोल कर निकाल लीजिए, अपना उसका वेट कर लीजिए और वेट करके दस दस ग्राम इसमें पुदीना और हरा धनिया एक ज़रूर होना चाहिए। दस दस ग्राम वेट कीजिए और अपना आप रख लीजिए और उसको आप पानी में उसको थोड़ा साफ कर लें और फिर उसको आप सिलबट्टे पर पीसें या ड्रायर कर लें। पत्ता गोभी बिल्कुल मत लेना क्योंकि उसके अंदर कीड़ा होता है। और अन्य प्रकार की कोई भी सब्जी आप पत्ते ले सकते हैं। और पेस्ट बना के आपको क्या करना है, आपका आधा गिलास पेस्ट बनता है, सिलबट्टे पर पीसें या ड्रायर करें, आधा गिलास पेस्ट बनेगा और आधा गिलास ही इसमें आप उबलता हुआ पानी डाल दें और नेट आपको ऐसे ही लेना है, कुछ भी इसमें आपको मिलाना नहीं है। सुबह मॉर्निंग में लीजिए और शाम को पाँच बजे भी आप ले सकते हैं। अगर आपने दोपहर में भोजन किया है, पाँच बजे खाली पेट हो जाता है तो आप इसको यूज़ कीजिए। सुबह और शाम में भी आप यूज़ कर सकते हैं जिनको ज़्यादा प्रॉब्लम है, और नहीं तो आप एक टाइम ले सकते हैं। और ये जो परहेज़ मैं आपको बता रहा हूँ खाने पीने का, जो आपको मैं खाने पीने के लिए बोल रहा हूँ, ड्राई फ्रूट्स वगैरह आप नहीं ले सकते इसमें, कोई भी ड्राई फ्रूट्स ना खाएं। जैसे आप ये परहेज़ पे रहते हैं तो आपके सिम्टम्स अपने आप ही चेंज हो जाएंगे। jhanjhanahat, दर्द, खिंचाव, ये सब आपका ठीक होने लगेगा। और जिनकी ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम है, आप क्लिनिक पर आ सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, यहाँ पर आप क्लिनिक पर आ सकते हैं। फ़ोन नंबर सेव कीजिए, इसमें आप डीपी में जाएंगे, आपको जो है हमारा ऑनलाइन कैसे आप दवाई मंगाना है वो सब आपको पता चल जाएगा और आप ऑनलाइन भी इसमें आप दवाई मंगा सकते हैं। आयुर्वेदिक दवाई होती है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट हमारी दवाई का नहीं होता। और इसमें मैं आपको अब तेल बताने जा रहा हूँ। तेल आपको क्या करना है, जैतून का तेल लीजिए और उसमें आप जो है इसको सौ एम एल तेल लीजिए, इसको आप जो है गर्म करने के लिए रखें। और इसमें आपको क्या डालना है, दो चम्मच दालचीनी पीसी हुई, दो चम्मच अलसी के बीज पहले भून लो, फिर उनको पीस कर इसमें डालें। दो चम्मच अजवाइन पीस कर इसमें डालें और दो चम्मच इसमें आपको डालनी है हल्दी। ये चार चीज़ें आपको डालनी है। और इसमें क्या करना है आपको, इसमें पांच पौड़ी या छः पौड़ी आप डालिए लहसुन की, उसको छील लीजिए, ग्रीन झिल्ली ना निकालें और उसको आप डाल दीजिए इसके अंदर और आंच पर इसको पकाएं। जब लहसुन अंदर से बिल्कुल ब्लैक हो जाए, चाकू मार के देखें, जब ब्लैक हो जाए तो इसको उतार लें। उतारने के बाद ठंडा होने पर इसको बोतल में भर लें छान कर। और जो ये पेस्ट बचेगा इसको आप फेंके नहीं, इसको रख लें, इसको पीस लें, ड्रायर कर लें या सिलबट्टे पर पीस लें। इसको आप एक डिब्बी में रखिए। तेल को आप सुबह, दोपहर, शाम, रात दोनों टाइम आप सर के हल्के हल्के हाथ से मालिश करें और सेक लगाएं। बालू रेत आपको लेना है, उसको गर्म कीजिए, कॉटन के कपड़े में डालिए, कॉटन का कपड़ा ऐसा हो जिसमें ये छने ना, और सेक लगाइए। और जो मैंने जो ये लहसुन का पेस्ट जो ये कुछ बचेगा, ये ब्लैक हुआ हुआ, इसको आपने डिब्बी में पीस कर आप ड्रायर करके आप या सिलबट्टे पर करके इसको आप रखिए। और इसको आप रात्रि में इसको आधी से भी आधी चम्मच लीजिए और इसको गर्म करके तब बीच में बीच में आपको लगाना है, पूरा सर के बीच में हल्के हाथ से आपको मलना है, थोड़ी मालिश कर लीजिए और फिर सेक लगाइए बीच में, सर के बीच में। तो ये आपको डेली करना है, आपको बहुत प्रॉब्लम्स ठीक होंगी। और ये jhanjhanahat के लिए मैं अद्भुत वीडियो दे रहा हूँ। आपकी अगर कम प्रॉब्लम्स है तो आप इजीली आप अपने आप ठीक हो जाएंगे। और ठंडे पानी से आपको थोड़ा दूर रहना है, गुनगुना पानी यूज़ करें पीने में भी और स्नान करने में भी।
और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इसी के साथ वीडियो में समाप्त करता हूं। अब मैं आपसे आगे चाहूँगा। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया, देश में ही नहीं विदेशों में भी। हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।